दोस्तों, आप देख रहे हैं hero splendor plus BS6 का Matt Gold कलर। इस बाइक में कुछ बदलाव हुए हैं, कुछ नए फीचर्स इसमें अपडेट किए हैं। Splendor plus पांच वेरिएंट में आती है, नौ कलर ऑप्शन के साथ। इसमें नए फीचर्स क्या दिए हैं, माइलेज क्या है, नई ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी दोस्तों। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर आपको बॉडी में कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलता है और यहाँ पर इसका जो कलर है वो ही चेंज कर दिया है। यहाँ पर आपको मैट फिनिश मिल जाती है जिसके ऊपर hero splendor plus का स्टिकर दिया है और यहाँ पर आपको कोई भी ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलता है। इंडिकेटर आपको वही पुराने बल्ब वाले मिलते हैं और यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है 35 वाट के बल्ब के साथ। और यहाँ से आप इसकी लो बीम और हाई बीम की रोशनी को देख सकते हो दोस्तों, जो कि नाइट के लिए काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल इस बाइक में आपको मिल जाती है। और चलते हैं इसके नीचे की साइड में, तो यहाँ भी आपको फ्रंट का जो मडगार्ड है मैट गोल्डन कलर में मडगार्ड दिया है, जिसके ऊपर आईबीएस का लोगो और रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको अस्सी सौ अठारह का टायर साइज मिल जाता है, अठारह इंच के ब्लैक कलर के अलॉय व्हील मिल जाते हैं। इसमें आपको इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है इसके फ्रंट में। और यहाँ पर आपको telescopic hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं। इसके मीटर कंसोल की बात करें तो यहाँ पर आपको वही पुराना वाला मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है, जो कि एनालॉग में दिया गया है। इसमें आपको एक नया फीचर और भी मिल जाता है जो मैं आपको अभी बताऊंगा। यहाँ पर आपको side stand indication, I three S indication, gear neutral, engine malfunction, main headlight और फ्यूल का मीटर, और यहाँ पर आपको टर्न सिग्नल इंडिकेशन लाइट मिल जाती है। और यहाँ पर आपको एक नया फीचर मिल जाता है, मोबाइल चार्ज करने का यहाँ पर आपको पोर्ट मिल जाता है। यहाँ पर आप अपनी डेटा केबल लगाकर अपने मोबाइल को आसानी से चार्ज कर सकते हो, जो कि एक नया फीचर्स इस बाइक में दिया गया है, जो कि इस बाइक के लिए एक प्लस पॉइंट है। और यहाँ पर आपको low beam, high beam switch, indicator और हॉर्न का स्विच मिलता है। इसके दूसरी साइड में चलते हैं तो यहाँ पर आपको I three S का स्विच मिल जाता है, नीचे आपको सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है दोस्तों। अब इसके सबसे बड़े बदलाव की बात करें तो इस बाइक का जो कलर है वो पूरा का पूरा चेंज कर दिया है। अब इस बाइक में आपको मैट गोल्डन कलर मिलता है, इसके ऊपर आपको कोई भी ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलता है। नीचे की जो थीम है वो आपको ब्लैक कलर की मिल जाती है। और इसके फ्यूल टैंक की तरफ चलें तो यहाँ पर आपको hero का थ्री में लोगो मिल जाता है क्रोम फिनिश के साथ। पहले इस बाइक में आपको क्रोम का थ्री में लोगो नहीं मिलता था, पहले स्टिकर का मिलता था व्हाइट कलर के साथ। और इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 9.8 लीटर की दी गई है। और इसके टूल बॉक्स के ऊपर पावर स्टार्ट और प्रोग्रामेड एफआई की बैचिंग मिलती है। और यहाँ भी आपको Splendor plus और I three S का लोगो देखने को मिल जाता है। और यहाँ से आप इसकी सीट को देख सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पर आपको इसकी जो कुशनिंग है वो आपको मिल जाती है। अब इसके सीट कॉल की तरफ देखोगे तो यहाँ भी आपको कोई भी ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलते हैं। और इसके सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पर आपको five step adjustable hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिलते हैं। और यहाँ पर आपको अस्सी सौ अठारह का टायर साइज मिल जाता है, ब्लैक कलर के अठारह इंच के एलॉय व्हील मिल जाते हैं और 130 mm की ड्रम ब्रेक यहाँ पर आपको इसके रियर की साइड में मिल जाती हैं। अब चलते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ। तो अगर आप इसको पीछे की साइड से देखोगे तो यहाँ पर आपको कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिलता है। इसकी जो टेल लैंप है वो आपको बल्ब में मिल जाती है और इसके इंडिकेटर भी आपको बल्ब में देखने को मिल जाते हैं। और इसके नीचे की साइड में आपको मिल जाता है एक रिफ्लेक्टर जो कि इसके मडगार्ड के नीचे की साइड में दिया गया है। और इसके सीट काउल के दूसरी साइड भी आपको कोई भी ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलता है। Matt gold कलर के ऊपर ब्लैक कलर का जो कॉम्बिनेशन है और जो थ्री का जो लोगो है वो इस बाइक के लुक को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना रहा है। और यहाँ पर आपको एक ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड और यहाँ पर आपको एक फुटरेस्ट मिल जाता है एडजस्टेबल। और इसका जो चैनसेट कवर है वो आपको मेटल का देखने को मिल जाता है जो कि मैट ब्लैक फिनिश में दिया गया है। और यहाँ पर आपको जो है राइडर के लिए भी मिल जाता है एक एडजस्टेबल फुटरेस्ट और फोर गियर का यहाँ पर आपको मैनुअल सेटअप मिल जाता है। और यहाँ पर साइड स्टैंड और मैन स्टैंड दिए हैं। इसके साइड स्टैंड के ऊपर एक सेंसर दिया गया है और यहाँ पर एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और इसका जो कर्व वेट है वो 112 केजी दिया गया है। और यहाँ पर आपको hero की ब्रांडिंग और यहाँ पर पावर स्टार्ट और प्रोग्रामेड एफआई की बैचिंग मिल जाती है। और यहाँ पर आपको एक क्रोम फिनिश के साथ एक लेग गार्ड मिल जाता है। और यहाँ से आप इसके फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम को देख सकते हो। इसके इंजन के हेड के ऊपर एक सेंसर देखने को मिल जाता है। अब बात करें इसके इंजन और पावर की तो इसमें दिया है 97.2 सीसी का air cooled four stroke single cylinder BS six fuel injected engine. इसकी मैक्सिमम पावर है 8.02 पीएस की 8000 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 8.05 एनएम का 6000 आरपीएम पर। जैसा कि ये फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी वाली बाइक है तो इस बाइक में आपको कोई भी कार्बोरेटर नहीं मिलता है, फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम मिलता है। उसी के हिसाब से आपको इस बाइक के पेट्रोल टैंक में कम से कम एक से दो लीटर पेट्रोल रिजर्व करके रखना पड़ेगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपकी जो है फ्यूल मोटर ख़राब हो सकती है, जिससे आपको ज़्यादा पैसे का नुकसान हो सकता है। और यहाँ पर आपको पावर स्टार्ट प्रोग्रामेड एफआई की बैजिंग और यहाँ पर आपको जो है इंजन के हेड के ऊपर स्पार्क प्लग और ऑक्सीजन सेंसर दिया है। और यहाँ पर आपको कैटेलिटी कन्वर्टर मिल जाता है और यहाँ पर आपको एक ब्रेक पैड मिल जाता है क्रोम फिनिश के साथ। और यहाँ पर आपको किक स्टार्ट का लीवर मिल जाता है। और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट को देख सकते हो जो कि काफ़ी लंबा दिया गया है, जिसके ऊपर आपको एक मेटल की क्रोम की प्लेट भी मिलती है जो कि अभी इंस्टॉल नहीं है। और यहाँ से आप इसके पीछे की साइड को देख सकते हो जो कि काफ़ी नुकीली दी गई है। अब दोस्तों मैं आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का साउंड सुना देता हूँ। तो यहाँ से आप इसके इंजन के साउंड को नोट कर सकते हो। जैसा कि इसका जो इंजन है वो काफ़ी रिफाइंड इंजन है और इसकी साउंड आप यहाँ से सुन सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको इसके एग्जॉस्ट के साउंड को भी नोट करा देता हूँ। तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के साउंड को भी नोट कर सकते हो। जैसा कि इसके एग्जॉस्ट का जो साउंड है यहाँ भी आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलता है दोस्तों, जैसा कि यहाँ से आप सुन सकते हैं। तो अब बात करें इसके ऑन रोड प्राइस की, तो ये Hero Splendor plus I three S B S six का मैट गोल्डन कलर है जो कि hero कंपनी ने रिसेंट में ही इसको लॉन्च किया है कुछ नए फीचर्स के साथ। और इसकी ऑन रोड कीमत है तिरासी हज़ार छः सौ पचास रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है CYNOSURE hero Madhyamgram Kolkata showroom की। अगर आप कोलकाता या आसपास से हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं और इस बाइक को परचेज कर सकते हैं और इसकी टेस्ट ड्राइव भी बुक कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप अदर स्टेट से हैं तो आप मेरे को कमेंट कर देना अपनी सिटी का नाम, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को, Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।